हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है CorelDRAW में एक signature को आप डिजिटाइज कैसे कर सकते हैं उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। यानी एक digital signature को कैसे क्रिएट करना है उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो उसके लिए क्या है, एक स्कैन्ड signature का Image लेता हूँ मैं। इधर एम्प्टी स्पेस पे राइट क्लिक करके इंपोर्ट करो आप। अभी देखो ये एक Image है, सो इसको मैंने स्कैन किया है। अभी देखो इस signature का जो बैकग्राउंड है उसको रिमूव करना है मुझे। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, पहले इधर बिटमैप में आता हूँ। बिटमैप में आके कन्वर्ट टू बिटमैप करना है। सो इसमें आने के बाद अभी देखो ये क्या है, इसका जो मोड है ये आरजीबी है और इसका रेजोल्यूशन इधर क्या है 300 है। तो अभी इसका जो कलर मोड है इसको मैं चेंज करता हूँ, यानी इसको मुझे क्या करना है अभी ब्लैक एंड वाइट करना है। ब्लैक एंड वाइट करके इसको क्या करता हूँ, ओके बोल देता हूँ। तो देखो अभी ऐसे ये ब्लैक एंड वाइट हो गया अभी। तो अभी के लिए क्या है, इसको एक बैकग्राउंड क्रिएट करता हूँ मैं। समझो अभी एक, एक स्क्वायर लेके एक शेड देता हूँ। समझो अभी इसको एक येलो शेड दिया मैंने, शिफ्ट पेज डाउन करता हूँ। तो देखो अभी फिर भी क्या है, इधर एक वाइट बैकग्राउंड है इसमें भी। तो अभी मुझे क्या करना है, इस वाइट बैकग्राउंड को रिमूव करना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर बिटमैप में आता हूँ। बिटमैप में आके आपको क्या करना है, इधर आउटलाइन ट्रेस करके यहाँ पे आता हूँ। इसमें क्या है, लाइन आर्ट करके है, इसको क्लिक करना है आपको। सो अभी देखो इधर आपको क्या है, ऐसे प्रीव्यू आ जाएगा आपको। सो अभी देखो ये प्रीव्यू आपको इधर दिखा रहा है। सो अभी देखो कुछ जगह पे ये बैकग्राउंड रिमूव है, कुछ जगह पे नहीं हुआ है। तो रिमूव इधर क्या है, बैकग्राउंड कलर करके है। सो इधर यहाँ पे क्लिक करके अभी मैं क्या करता हूँ, कलर फ्रॉम एंटायर Image करके है, इसको क्लिक करता हूँ। तो देखो अभी ये टोटल जो भी बैकग्राउंड था वो रिमूव हुआ है। अभी जो डार्क प्लेस था वो इधर आपको दिख रहा है, इसको बाद में हम रिमूव करेंगे। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इधर इसमें डिटेल्स आप चेंजेस कर सकते हैं, इसको थोड़ा इंक्रीज करता हूँ मैं। सो डिटेल में आ जाएगा। सो अभी इसमें क्या है, स्मूथ है और कॉर्नर स्मूथनेस है। अभी के लिए इसको जो डिफॉल्ट में है वैसा ही रखा है मैंने। सो अभी इसको क्या है, ओके बोल देता हूँ मैं। सो देखो अभी इस signature को ऐसे नीचे लेता हूँ तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी समझो कुछ पोर्शन इधर क्या है, ब्लैक इधर क्या है, बाहर आपको दिख रहा है। इसको अभी मैं क्या करता हूँ, कंट्रोल यू करता हूँ तो ये अनग्रुप हो जाएगा, यानी अभी ये वेक्टर में है। तो अभी इस बॉक्स को थोड़ा ऐसे छोटा करता हूँ, अभी बाहर से ऐसे ड्रैग करता हूँ, इधर ड्रैग करके इसको डिलीट करता हूँ मैं। जो भी एक्स्ट्रा डॉट्स है इसको क्या है मैंने इसे ड्रैग करके डिलीट किया है। सो इतना करने के बाद अभी इन सबको सेलेक्ट करता हूँ, इसे सेलेक्ट करके इसको क्या है वेल्ड बोल देता हूँ। वेल्ड करके अगर आप चाहे तो इसको दूसरा कलर भी आप क्या है इधर आप ऐसे दे सकते हैं। देखो अभी ये समझ में आ रहा है आपको। अभी के लिए क्या है एक डार्क ब्लू दिया है मैंने। सो इस तरह क्या है आप एक digital signature आप क्रिएट कर सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।